नमस्कार, हिन्दुस्तान न्यूज़ डेलि में आप सभी का स्वागत है। जम्मू कश्मीर Shopian में सुरक्षा बलों और आतंकियों में मुठभेड़। जम्मू कश्मीर के Shopian जिले के जैनापोरा उपमंडल के मेलहोरा गांव में सुरक्षा बलों और आतंकवादियों के बीच मंगलवार शाम मुठभेड़ हुई। पचपन आरआर और जैनापोरा पुलिस समेत संयुक्त सुरक्षा बलों की ओर से एक इलाके को घेर लेने और सर्च ऑपरेशन शुरू किए जाने के बाद मुठभेड़ शुरू हो गई। माना जा रहा है कि दो से तीन आतंकी घिरे हुए हैं। दोनों ओर से जोरदार फायरिंग चल रही है। सुरक्षा बलों को सूचना मिली कि इलाके के मेलहोरा गांव में आतंकी मौजूद है। इस सूचना पर सेना की पचपन राष्ट्रीय राइफल्स की सीआरपीएफ तथा एसओजी की टीम ने गांव को घेराबंद कर सर्च ऑपरेशन चलाया। घेरा सख्त होता देख एक देख एक मकान में छिपे आतंकियों ने सुरक्षा बलों को निशाना बनाकर फायरिंग शुरू कर दी। पहले तो सुरक्षा बलों ने उन्हें समर्पण के लिए कहा, इसके बाद भी आतंकियों ने गोलीबारी जारी रखी तो सुरक्षा बलों ने भी जवाबी कार्रवाई की। इससे मुठभेड़ शुरू हो गई। फिलहाल किसी आतंकी के मारे जाने की खबर नहीं है। सुरक्षा बलों ने पूरे इलाके को घेरा है। इससे पहले संदिग्ध आतंकियों ने मंगलवार शाम को Shopian के की गांव में गांव में एक दुकानदार पर हमला कर दिया। इस हमले में दुकानदार की मौत हो गई। हमले के बाद संदिग्ध आतंकियों ने एक पुलिस अफसर से हथियार छीनने की कोशिश की। हमले के बाद पुलिस ने हवाई फायरिंग करते हुए पीछा किया। मंगलवार शाम छह बजे Shopian पुलिस, सीआरपीएफ और चौवालीस आरआर की की गाम चौक पर संयुक्त नाका कर दिया था। एक गाड़ी रजिस्टर्ड नंबर 2020 TR 266B और आई और तेजी से गति में उन नाका तोड़ने की कोशिश की। इस खबर में बस इतना ही। ऐसी खबरों के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।